नमस्कार friends, स्वागत है आप सभी का solution with Abhishek YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में जीके के टॉप 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में कवर करेंगे। आप कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहेगा। तो आप लोग इसको जरूर बताएं कि आप लोगों ने 30 में से कितना स्कोर किया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहले आप विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने सत्याग्रह क्रिया विधि सबसे पहले कहाँ से प्रयुक्त की? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा चंपारण बिहार। आप लोग स्कोर जरूर बताएं कि आप लोगों ने 30 में से कितना स्कोर किया है। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2, अंग्रेज Police अफसर कैप्टन सैंडर्स किसके द्वारा गोली से मारा गया था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा भगत सिंह। तो भगत सिंह जो है उन्होंने जो है अंग्रेज Police अफसर कैप्टन सैंडर्स की हत्या की थी गोली मार के, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है, जय हिंद का नारा किसने दिया? तो जय हिंद का नारा किसने दिया था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन ए, सुभाष चंद्र बोस ने जय हिंद का नारा दिया। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4 जो है, निम्नलिखित में से किस वर्ष मुस्लिम लीग ने एक पृथक राष्ट्र का संकल्प पाकिस्तान प्रस्ताव स्वीकार किया था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा 1940 में पाकिस्तान प्रस्ताव को स्वीकार किया मुस्लिम लीग ने। तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, वर्ष 1947 के बाद निम्नलिखित में से किस राज्य को भारत संघ में भारत संघ में सैनिक कार्रवाई द्वारा बलपूर्वक मिलाया गया? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हैदराबाद को जो है बलपूर्वक जो है मिलाया गया भारत में। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6 जो है, किसने कहा तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7, देशबंधु की उपाधि संबंधित है। तो देशबंधु की उपाधि जो संबंधित है तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा सी आर दास या चितरंजन दास। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 8 है, क्वेश्चन नंबर जो 8 है, कांग्रेस का 1929 का अधिवेशन जिसमें पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित किया गया था कहाँ पर हुआ था? तो जो 1929 जो कांग्रेस अधिवेशन है ये कहाँ हुआ था जिसमें पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित किया गया था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ये लाहौर में हुआ था। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कांग्रेस का 1929 का अधिवेशन लाहौर में हुआ था जिसमें पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित किया गया था। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन डी 1942 में जो है कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव जो प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया? तो 1942 में किया।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन जो है, सुभाष चंद्र बोस ने सिंगा, सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा दिया, तो कौन सा सन में दिया? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन बी, 1943 में जो है सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में दिल्ली चलो का नारा दिया, तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, असहयोग आंदोलन 1920 से 1922 तक चला को क्यों निलंबित किया गया? तो जो असहयोग आंदोलन है जो कि महात्मा गांधी के द्वारा चलाया गया था, इसको क्यों बंद करना पड़ा 1922 में? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा, जो चोरी चोरा जो हुई हिंसक घटना के कारण जो है ये जो है असहयोग आंदोलन को वापस लिया गया था महात्मा गांधी के द्वारा, तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, वर्ष 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ, कहाँ पर हुआ था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा अमृतसर पंजाब, तो ऑप्शन जो इसका ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, नमक सत्याग्रह किस ईस्वी में प्रारंभ हुआ था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा 1930 में, तो 1930 ईस्वी में ये शुरुआत हुई थी इसकी, तो आप ये याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो फोर्टीन है, निम्नलिखित में से किस कृत्य के कारण भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को 23 मार्च 1931 को फांसी दी गई थी? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा, वर्ष 1928 में लाहौर में सैंडर्स की हत्या के कारण जो है 23 मार्च 1931 को जो है राजगुरु, भगत सिंह, सुखदेव को फांसी दी गई। 1928 में लाहौर में सैंडर्स की हत्या कर दी थी इन्होंने, तो इसके कारण जो है इनको फांसी की सजा दी गई। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत बिना मुकदमा और दोष सिद्धि के ही विधि न्यायालय ने किसी भी व्यक्ति को कैद करने का प्राधिकार सरकार को दिया गया था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा वर्ष 1919 का जो रोलेक्ट अधिनियम है इसके तहत जो है बिना मुकदमा और दोष सिद्धि के ही विधि न्यायालय ने किसी भी व्यक्ति को कैद करने का जो प्राधिकार है वो सरकार को दिया गया था। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो है, गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 किससे संबंधित है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित है, तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, स्वतंत्र भारत के प्रथम महाराज्यपाल गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन बी, जो लॉर्ड माउंटबेटन जो हैं ये स्वतंत्र भारत के प्रथम जो है महाराज्यपाल या गवर्नर जनरल ये थे, तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन जो है, किस अधिनियम में पहली बार भारत के लिए संघीय संरचना प्रस्तुत की गई? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन सी, 1935 का जो अधिनियम है इसके कारण जो है पहली बार भारत के लिए संघीय संरचना प्रस्तुत की गई, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 19 है, काकोरी ट्रेन डकैती कांड का जो नायक कौन था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा राम प्रसाद बिस्मिल जो है ये काकोरी ट्रेन डकैती कांड के नायक थे। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में द्वैध शासन धारणा को जिस व्यक्ति ने परिचित कराया वे कौन थे? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये थे चेम्सफोर्ड। तो ऑप्शन जो इसका डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन जो है, निम्नलिखित में से किसने 23 फरवरी 1946 को रॉयल इंडियन नेवी के विद्रोहियों को आत्मसमर्पण के लिए राजी किया? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा वल्लभ भाई पटेल और मोहम्मद अली जिन्ना। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू जो है, 20 सितंबर 1932 को यपर्दा जेल में महात्मा गांधी ने आमरण अनशन किसके विरोध में किया? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा कम्युनल अवार्ड के विरोध में किया है। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड जो है, उन्नीस सौ उनतालीस में पहली बार महात्मा गांधी ने देसी राज्य में नियंत्रित जनसंघर्ष चलाने की विशेष तकनीकी को अपनाया। उन्होंने अपने एक निकट सहयोगी को सत्याग्रह करने की इजाज़त दी। वह निकट सहयोगी कौन था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन सी, राजकोट में वल्लभ भाई पटेल थे। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निम्नांकित आंदोलनों में किस में महात्मा गांधी ने भूख हड़ताल को एक हथियार के रूप में पहली बार प्रयोग किया? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा 1918 में अहमदाबाद मिल मजदूर हड़ताल में जो है महात्मा गांधी ने भूख हड़ताल को एक हथियार के रूप में पहली बार प्रयोग किया। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 25 है, जलियांवाला बाग में गोली चलाने का आदेश दिया था। तो जलियांवाला बाग में गोली चलाने का जो आदेश है वो अंग्रेजों में किसकी तरफ से दिया गया था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा आर ई एच डायर ने जो है गोली चलाने का आदेश दिया था। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26 जो है, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस ने जो है महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहा था। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, क्रिप्स मिशन 1942 के असफल होने का सबसे महत्वपूर्ण कारण कौन सा था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन डी, क्रिप्स का ग्रहण करने या छोड़ देने वाला दृष्टिकोण। तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28 जो है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष कौन रहे? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा अबुल कलाम आज़ाद जो हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक जो है अध्यक्ष रहे हैं। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 28 का।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29 जो है, जब 15 अगस्त 1947 को भारत ने अपनी पहली आज़ादी का जश्न मनाया तब महात्मा गांधी थे। तो महात्मा गांधी तब कहाँ थे? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा कोलकाता में थे। तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो थर्टी है, भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा माउंट बेटेन योजना द्वारा जो है भारत पाकिस्तान का विभाजन हुआ। तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब आज का जो प्रश्न है आप लोगों को कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है कि महात्मा गांधी की हत्या जो है कब हुई थी। तो आप लोगों को कमेंट बॉक्स में इसका जरूर आंसर बताना है और आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड से जरूर किया करें। अगर चैनल पर पहले आप विजिट करें चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।